दोस्तों, आज की जो न्यूज़ है काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, जैसा कि बिगेस्ट अपडेट है हमारे सामने आपको बैनर पर दिख जाएगा free fire बैंड। तो आज की जो न्यूज़ है वो मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में होने वाली है। तो दोस्तों, कितने मोबाइल एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि चौवन मोबाइल एप्लीकेशंस हैं, 54 चौवन एप्लीकेशन जो हमारे भारत में प्ले स्टोर से बैन हो जाएंगे। अभी कुछ एप्लीकेशन बचे होंगे जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध हैं, तो आने वाले समय में ज़्यादा से ज़्यादा दो से चार दिन के अंदर ये सभी एप्लीकेशन बैन हो जाएंगे, प्ले स्टोर पर आपको नहीं मिलेंगे। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अरविंद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल rvindSangaM। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि जो न्यूज़ है वो कहां से निकल कर आई है और क्या वाकई में सही न्यूज़ है या नहीं है। तो इसके लिए फुल डिटेल देखते रहिए हमारे इस चैनल को और ज़रा सा वीडियो को स्किप ना करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप थंबनेल पर भी देख रहे होंगे कि चौवन मोबाइल एप्लीकेशन है जो भारतीय सॉरी चाइनीज ऐप हैं, वो हमारे भारत से प्ले स्टोर से हटा दिए जाएंगे और कुछ एप्लीकेशंस हटा भी दिए गए हैं। जैसा कि free fire इसमें टॉपेस्ट गेम है तो इसको ज़रूर से ज़रूर हटा दिया गया है, जबकि इसका जो नाम है वो काफ़ी नीचे दिया गया है, बट सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो हमारे India में है free fire ही है। तो दोस्तों बिल्कुल ये सही न्यूज़ है, ट्विटर की तरफ से निकल कर आई हुई है, आप ट्विटर पर चाहें तो चेक कर सकते हैं। दोस्तों जो चौवन के चौवन एप्लीकेशन हैं, मैं उनकी पूरी लिस्ट जो अभी डाउनलोड किया हूँ मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा, आप देख लीजिएगा कितने एप्लीकेशंस हैं और क्या-क्या नाम है। जैसा कि कुछ नाम आपको स्क्रीन पर थंबनेल पर भी दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए मैं आपको पूरा लिस्ट इसका दिखा देता हूँ। स्क्रीन पर देख लीजिए, ऊपर यहाँ पर दिखाया जा रहा है जो भी एप्लीकेशंस हैं, चौवन के चौवन एप्लीकेशन आपको यहाँ पर स्क्रीन पर मैं दिखा रहा हूँ। ये चौवन एप्लीकेशन प्ले स्टोर से हटा दिए जाएंगे, कुछ एप्लीकेशंस हटा भी दिए गए हैं। ये वो चौवन एप्लीकेशंस हैं जो कि हमारे भारत से बैन हो गए हैं, प्ले स्टोर से हटा भी दिए गए हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या गवर्नमेंट ने सही किया या गलत किया? आप कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि भारत में इन एप्लीकेशंस का बैन होकर क्या हमारे लिए सही हुआ या कि गलत हुआ। कि ये जो चाइनीज एप्लीकेशंस थे, ये चाइना की गवर्नमेंट हमारे जो डाकू, डाटा थे उसको जो है कलेक्ट करके रखता था। जैसे कि आप बहुत सारे एप्लीकेशंस को यूज करते होंगे, आप गूगल को यूज करते होंगे, किसी एप्लीकेशन को यूज करते हैं तो वहाँ पर आपसे, आपसे जो है उसकी परमिशन मांगी जाती है कि मैं आपका जो फ़ोटो उसकी जो परमिशन चाहता हूँ, जो आपकी गैलरी है मैं उसकी परमिशन चाहता हूँ, आपके जो कॉन्टैक्ट में उसकी परमिशन चाहता हूँ। लेकिन ये जो एप्लीकेशंस थे ये आपसे कोई भी परमिशन नहीं लेते थे और आपको जानकारी नहीं होती थी कि ये हमारा जो है परमिशन के बगैर हमारे डाटा को कलेक्ट कर रहे हैं। तो ऐसे में गवर्नमेंट जो न्यूज़ लेकर आई हमारे लिए, जो काम किया है काफ़ी अच्छा काम किया है। लेकिन आपको क्या लगता है, बिल्कुल सही हुआ या गलत हुआ, अपनी राय कमेंट में जरूर दीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।